Paris Olympic का सबसे कंट्रोवर्शियल वाली लड़की महिला imane khelif, जो गोल्ड मेडलिस्ट बन गई, लेकिन इनके बारे में Twitter से लेकर के यूट्यूब, Instagram, हर सोशल मीडिया पे एक ही चर्चा है कि क्या इमाने सच में फीमेल है, सच में एक औरत है? क्योंकि इंटरनेट पे ऐसे ऐसे फोटोज वायरल हो रहे हैं जिससे क्लियरली पता चल रहा है कि ये मेल है। और जब सेमीफाइनल भी जीती थी तब भी बहुत कंट्रोवर्सी हुआ था। इसका एक और रीजन ये भी है कि 2023 में इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन ने जेंडर एलिजिबिलिटी टेस्ट फेल हो जाने की वजह से डिस्क्वालीफाई कर दिया था। और सिर्फ एक बार नहीं बल्कि इमाने 4 बार डिस्क्वालीफाई हुई है। लेकिन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने इस टेस्ट को बेसलेस कहा है और Paris Olympics में भाग लेने दिया। इस इंटरनेशनल ओलंपिक वाले को सिर्फ इंडियन एथलीट में ही कमी दिखती है। कभी रेड कार्ड थमा देते हैं, कभी सस्पेंड कर देते हैं, तो कभी 100 ग्राम वजन का बहाना बना करके बाहर निकाल देते हैं। और ऐसा कोई रूल ही नहीं है कि अगर विनेश फोगाट डिस्क्वालीफाई हो गई तब भी मेडल तो डिजर्व करती है, क्योंकि अपने दम पे ये फाइनल में गई थी, हरा के गई थी अपोनेंट्स को। बट ओलंपिक वाले क्या करते हैं, किसी हारे हुए एथलीट को फाइनल में लेके आ जाते हैं, लेकिन जो सच में एलिजिबल था उसको नहीं लेके आते हैं। सचिन तेंदुलकर ने सही सवाल उठाया है जो ओलंपिक से होना भी चाहिए कि ऐसा पक्षपात क्यों। imane khelif gold medal जीतने के बाद इंटरव्यू दी तो कहा कि कुछ लोग मेरे सक्सेस से जलते हैं, उनको मेरा सक्सेस पसंद नहीं है, इसलिए मेरे वुमेन होने पे शक करते हैं। मैं वुमेन ही पैदा हुई थी एंड पूरी तरीके से एक वुमेन ही हूँ, वो सब मेरे अंदर है जो एक फीमेल में होता है, और 8 साल से मैं मेहनत कर रही हूँ, फिर जाकर के ये गोल्ड मेडल जीती हूँ। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि इमाने में हाई टेस्टोस्टेरोन पाया गया, एक्स वाई क्रोमोसोम पाया गया, और ये सिर्फ एक मेल में ही हो सकता है। फिर भी ओलंपिक वाले को ये क्यों नहीं दिखा? फिर तो फेयर कंपटीशन ही नहीं हुआ। सोशल मीडिया पे जितने भी लोग आर्ग्यू कर रहे हैं उसमें से एक भी लोग इमाने के साथ नहीं है, इसके अगेंस्ट ही हैं। सभी का कहना है कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी अपने हिसाब से रूल बना रहे हैं और अपने हिसाब से चलाते हैं, ये फेयर गेम नहीं है। एक मेल को फीमेल के साथ लड़वा करके गोल्ड मेडल जितवा दिए, ये पहली बार ऐसा हुआ। आप लोगों का क्या कहना है, प्लीज कमेंट।